नमस्ते traders, मैं शिवम आप सभी का एक नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। traders, अगर आप बहुत सालों से मार्केट में बने हुए हैं, यानी आप किसी न किसी प्रकार से trading में इन्वॉल्व हैं और फिर भी आपको वो रिजल्ट नहीं दिख पा रहा है जो आप चाहते हो, यानी आपको लगता है कि मुझे टेक्निकल चीज़ें सारी पता है, मेरा माइंडसेट भी लगभग ठीक ठाक ही है, फिर भी मैं प्रॉफिटेबल क्यों नहीं हो पा रहा हूँ, तो अगर आपकी ये समस्या है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं उसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ जो एग्जैक्ट आपके इस प्रॉब्लम को पिन पॉइंट करने वाला है। दरअसल आप स्क्रीन पर देख ही रहे होगे, हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कंसिस्टेंसी के बारे में कि मार्केट में trading करते टाइम कंसिस्टेंसी इतना ज़्यादा क्यों ज़रूरी है, किन किन मायनों पे, किन किन जगहों पर हमें कंसिस्टेंसी की ज़रूरत पड़ती है, जहाँ पे अगर ये चीज़ हमसे मिस हो रही है ना, तो वो जो एकदम जो लेवल होता है प्रॉफिटेबिलिटी का, हम वहाँ पहुँचने पहुँचने से रुक जाते हैं। किसी महीने बहुत अच्छा चल रहा था, फिर लॉस होना स्टार्ट हो गया, मतलब हमारे हमें नॉलेज पूरा रहता है, हमें पता है हम गलती कहाँ कर रहे हैं, हमें मार्केट की मूवमेंट समझ में आती है, हमें टेक्निकल एनालिसिस भी ठीक ठाक आता ही है, बट फिर भी प्रॉफिटेबल नहीं हो पाते हम, क्योंकि उसके पीछे कंसिस्टेंसी का बहुत बड़ा हाथ रहता है। तो इस वीडियो में पहले मैं आपको कंसिस्टेंसी की इंपॉर्टेंस समझाने की कोशिश करूंगा अपने तरफ से, और उसके बाद लास्ट में दो तीन पॉइंट्स भी देखेंगे कि आप कंसिस्टेंसी को कैसे अचीव कर सकते हैं यहाँ पे। तो I hope ये वीडियो आपके trading लाइफ में कुछ वैल्यू ज़रूर ऐड करेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप चाहे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपको कोई ज़रूरतमंद लगे तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर किया करें, क्योंकि वीडियो की वैल्यू तभी बढ़ती है जब वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचता है। बाकी अगर आपका कोई भी ऑनेस्ट फीडबैक सजेशन हो या मेरे से कोई गलती हो, आप सुझाव देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चलिए मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं बर्बाद करूंगा और मैं सीधे स्क्रीन पर चलता हूं और यहाँ पर बात करते हैं हम कंसिस्टेंसी के बारे में। कंसिस्टेंसी एक्चुअली होती क्या है, इस पर भी हमें ध्यान देना पड़ेगा कि what is consistency. तो मार्केट में कंसिस्टेंसी मतलब यही है कि कोई भी एक चीज़, कोई भी एक टाइप ऑफ चीज़, भले ही वो प्रॉफिट हो, भले ही वो लॉस हो, भले ही कोई टीचिंग, मतलब भले ही वो कोई अप्लाई आप स्ट्रैटेजी अप्लाई कर रहे हैं वो हो, कोई भी एक चीज़ अगर आप बार बार, कोई भी वन थिंग अगर आप बार बार मार्केट में रिपीट करते हैं, बार बार रिपीट करते हैं और आप उसे उन्हीं रूल्स के साथ, उसी डिसिप्लिन के साथ, उसी सक्सेस रेट के साथ बार बार अगर आप रिपीट कर पा रहे हो, तो उसे ही हम यहाँ पर कंसिस्टेंसी के नाम से जानते हैं। यहाँ पर कंसिस्टेंसी केवल ये नहीं होता कि आप हर रोज़ प्रॉफिट निकाल रहे हो, नहीं, अगर आप हर रोज़ अपने सेट ऑफ रूल्स फॉलो कर रहे हैं ना, तो भी आप मार्केट में कंसिस्टेंस है और यही कंसिस्टेंसी है जो आपके पीएनएल में एज ए रिजल्ट आपको दिखने वाली है। तो जो हम ये बोलते हैं ना कि मार्केट में कंसिस्टेंटली प्रॉफिट निकालना, मतलब आप कंसिस्टेंटली अगर अकाउंट अपना ग्रीन पे क्लोज कर पा रहे हो, तो अगर आपको ये चाहिए कि आप कंसिस्टेंटली ग्रीन में अपना अकाउंट क्लोज कर पाओ, तो आपको कंसिस्टेंटली बहुत सारी चीज़ें करनी होंगी जिससे आपका अकाउंट ग्रीन में क्लोज होगा। तो कंसिस्टेंसी केवल पैसों तक सीमित नहीं है, प्रॉफिट लॉस तक सीमित नहीं है, कंसिस्टेंसी आपके हैबिट्स में भी होना चाहिए, कंसिस्टेंसी आपके trading स्ट्रैटेजीज में होना चाहिए, कंसिस्टेंसी आपके माइंडसेट में होना चाहिए। जब आप इस लेवल तक कंसिस्टेंसी को अप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो जो प्रॉफिट लॉस वाली कंसिस्टेंसी है वो अपने आप आपको यहाँ पर दिखने लगेगी। तो असल में पता है, जब भी हम मतलब इसकी बात करते हैं कि मार्केट होता क्या है, अगर मैं आपको मार्केट का एकदम बेसिक मूल धर्म समझाऊँ ना, ट्रेडर बनने का एक सिंपल कुछ सेंटेंसों में मैं आपको समझाना चाहूँ कि ट्रेडर बनने का क्या तरीका है, तो ट्रेडर बनने का एक सिंपल तरीका है पिक योर एज। आपको मैं हिंदी में भी बताते चलूँगा, आपको अपने लिए कोई एक चीज़ ढूंढनी है। Pick your edge, pick the thing that works for you. आप अपने लिए स्टॉक मार्केट में हज़ारों चीज़ पड़ी हुई है, मेरा विश्वास मानिए, कोई यहाँ पर ओ आई डेटा से पैसे कमा रहा है, कोई केवल चार्ट देखकर पैसे कमा रहा है, कोई ये दोनों नहीं देखता है, वो केवल प्राइस देखकर पैसे कमा रहा है, और कोई न्यूज़ के बेसिस पर ट्रेड करके पैसे कमा रहा है, जिसको प्राइस से भी मतलब नहीं है, चार्ट से भी मतलब नहीं है, ओ आई डेटा से भी मतलब नहीं है। तो मार्केट में पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन आप इन सारे तरीकों से पैसे नहीं कमा सकते हो। जिस तरीके से आप खुद पैसा कमाने वाले हो वो तरीका आपके लिए ही बना हुआ है। हर एक ट्रेडर यहाँ पर यूनिक होता है, इस बात को समझिए। मैं अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम पे इस बात में बहुत ज़्यादा जोर देता हूँ कि अपने यूनिकनेस को पहचानने की कोशिश करिए। आप यहाँ पर देखोगे रोहित शर्मा, विराट कोहली और धोनी हम ले लेते हैं, ये तीनों अपने आप में top most player, top most cricket player है, इनसे मतलब बेस्ट माना जाता है, टीयर ए के सारे कैटेगरी वाले प्लेयर हैं। लेकिन क्या तीनों में सिमिलैरिटीज़ है? क्या तीनों का बैटिंग स्टाइल सेम है? क्या तीनों के रन चेज करने का, रन स्कोर करने का है, जो इनिंग्स जो ये बिल्ड करते हैं, क्या सबका तरीका सेम है? नहीं है ना। ये तीनों ही अपने आप में बहुत अलग है एक दूसरे से, बट ये तीनों सक्सेसफुल बैट्समैन है। तो Trading भी इसी तरीके से होता है। अगर आपको Trading में सक्सेसफुल होना है ना, तो आपको ये ढूंढना पड़ेगा कि आपका एज क्या है मार्केट में। अब जो ये एज वाला शब्द है, ये कई लोगों को कंफ्यूजिंग लग रहा है कि एज की क्या बात हो रही है। तो एज कोई बहुत बड़ी लंबी चौड़ी बात नहीं है। ऐसा हो सकता है जैसे कि मेरा एज क्या है, मैं बेसिक जो प्राइस एक्शन वाले फंडे होते हैं, बेसिक मतलब जैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस हो गया, ट्रेंड लाइन हो गया, और फिर इनके ऊपर ट्रैपिंग वाला कॉन्सेप्ट हो गया, ट्रेंड एनालिसिस हो गया। मतलब आप एक तरीके से मान लो मैं ट्रेंड के साथ ट्रेड लेना बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। तो मैं ट्रेंड, मेरा जो ट्रेड का डिसीजन होता है वो बहुत ज़्यादा इस पर बेस्ड होता है कि मार्केट का ट्रेंड क्या है। तो मेरा एज मार्केट में ये है कि मैं ट्रेंड को समझ पाता हूँ और उसके अकॉर्डिंग डिसीजंस ले पाता हूँ। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको केवल रिवर्सल ट्रेड करना पसंद है यहाँ पे, तो ये उनका एज है, वो रिवर्सल ट्रेड करके ही पैसा कमा रहे हैं और यहाँ पर मैं ट्रेंड के साथ ट्रेड करके पैसा कमा रहा हूँ। तो एज कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, एज आपकी ट्रेंड लाइन भी हो सकती है कि आप ट्रेंड लाइन पे बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो, एज आपका कैंडल स्टिक पैटर्न्स भी हो सकता है। तो पहले आपको कुछ चीज़ें ढूंढनी होंगी। अच्छा, अब मुझे लगता है कि मैं ये काम बेहतर कर सकता हूँ, ये मेरी स्ट्रेंथ है। आप मान लीजिए आपको ऐसा लगता है आप सपोर्ट रेजिस्टेंस पर रिवर्सल अच्छा ट्रेड कर सकते हो, तो आपको ये मानना होगा कि रिवर्सल ट्रेड करना मेरी स्ट्रेंथ है, अब मैं यही करने वाला हूँ और मैं इसको कंसिस्टेंटली करने वाला हूँ। अगर एक बार मुझे मार्केट में लगने लगता है मेरा एज है, तो उस चीज़ को अब मैं कंसिस्टेंटली मार्केट में अप्लाई करने वाला हूँ। सेम चीज़ अगर मैंने ये डिसाइड कर लिया कि मैं रिवर्सल ट्रेड करूंगा, तो वहां पर जितनी बार भी मार्केट किसी रेजिस्टेंस को हिट करेगा मैं रिवर्सल ट्रेड करूंगा।
कई बार मुझे प्रॉफिट मिलेगा, कई बार मेरे स्टॉप लॉसेस हिट होंगे, बट मैं ट्रेड यहाँ पर रिवर्सल करूंगा क्योंकि मुझे लगता है कि मेरी ये स्ट्रेंथ है, जो रिवर्सल ट्रेड करना वो मेरी स्ट्रेंथ है। अब आपको ये कैसे रियलाइज होगा? अगर आप अभी स्टार्ट कर रहे हो trading तो आपको नहीं पता चलेगा ऑफकोर्स। तो स्टार्टिंग में टाइम होता है अपने आप को एक्सप्लोर करने का। फिर जब धीरे धीरे हम एक्सप्लोर करते हैं और अपने ट्रेड को जर्नलाइज करते रहते हैं, अपने ट्रेड को लिखते रहते हैं यहाँ पर, तो हमें पता चलता है अच्छा ये ट्रेंड लाइन वाले जो ट्रेड्स हैं उसमें तो मेरा एसएल ज़्यादा हिट होता है, बट ये रिवर्सल वाले जो ट्रेड है इसमें मुझे अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है। तो मैं इस पर फोकस करूंगा और इसी को कंसिस्टेंटली अप्लाई करूंगा। आप देख रहे हो यहाँ पर किसका रोल आ रहा है, यहाँ पर यहाँ पर एक शब्द जो मैं बार बार यूज कर रहा हूँ वो है कंसिस्टेंटली, मतलब यहाँ पर कंसिस्टेंसी का ही रूल आ रहा है। Trading इतना इजी है आप बिलीव नहीं करोगे। आपको बस अपना एक एज ढूंढना है और कंसिस्टेंटली उस पर काम करना है। जब आप कंसिस्टेंटली उस पर काम करोगे ना तो यहाँ पर आपको अपनी क्या चीज़ समझ में आएगी, आपको अपनी सेट ऑफ मिस्टेक्स समझ में आएंगे। अगर आप रिवर्सल ही खाली ट्रेड कर रहे हो तो हर दिन आपका वही काम है, आप रिवर्सल ट्रेड्स करते हो, तो जो आप गलतियां करेंगे ना वो गलतियां रिपीटेटिव होंगी। मतलब कुछ 10 12 15 20 ऐसी गलतियां होंगी जो आप हर 2-3 दिन बाद रिपीट कर रहे हो, हर 2-3 दिन बाद रिपीट कर रहे हो। तो आपको ये जब सेट ऑफ मिस्टेक समझ में आ जाएंगी ना, जो ज़्यादा नहीं रहेंगी, मेरी बात मानिए, मैं एक्सपीरियंस से कह सकता हूँ, कुछ 15-20 गलतियां ही रहेंगी जो रिवर्सल trading में आप बार बार कर रहे होगे, जिस कारण आपका स्टॉप लॉस हिट हो रहा होगा। तो आपको अब केवल एक काम बचा है, अगर आप वो काम कर लेते हो तो आपको प्रॉफिटेबल होने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ पर आपको स्टॉक मार्केट में प्रॉफिटेबल होने से कोई नहीं रोक सकता। इतना ज़्यादा सिंपल है trading का प्रोसीजर अगर कंसिस्टेंसी को आप साथ में रखते हो तो। वो ये है कि जो आपने ये 15-20 गलतियां पकड़ी है ना, वर्क ऑन दैट, इनको सॉल्व करने की बस कोशिश करिए, इसको सॉल्व करने की बस कोशिश करिए। यहाँ पर अगर ये 15-20 गलतियां आप हटा देते हो, जो कि सिंपल है क्योंकि आपको ये गलतियां समझ में आ चुकी हैं। क्यों समझ में आई हैं? क्योंकि आप कंसिस्टेंटली केवल एक ही काम कर रहे हो। तो ये 15-20 गलतियां हटाने के बाद पता है क्या होगा, आप यहाँ पर रिवर्सल trading के मास्टर बन जाएंगे, आप रिवर्सल trading में एक्सपर्ट बन जाएंगे। और अब आपको पता चल जाएगा कि मार्केट कभी भी रिवर्स कर रहा है ना तो मैं पैसा पक्का बनाने वाला हूँ। तो एक बार जब आप रिवर्सल trading से पैसा बनाने लगेंगे, रिवर्सल trading से एक्सपर्ट बन जाएंगे, तो आप प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। और जब हम एक बार प्रॉफिटेबल हो जाते हैं ना तो माइंडसेट अपने आप अलाइन हो जाता है। बस एक बार मार्केट से पैसे आने तो शुरू हुए, एक बार मार्केट हमें एक्सेप्ट तो कर ले, और जब एक बार मार्केट एक्सेप्ट कर लेता है उसके बाद आप ब्रेकआउट ट्रेड करो, उसके बाद आप सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेड करो, चार्ट पैटर्न ट्रेड करें, आप कुछ भी ट्रेड करिए, आप पैसा निकाल लेंगे। बस जो स्टार्टिंग वाला पॉइंट होता है ना, उसमें हमें किसी कुछ चीज़ों पर फोकस करके उस पर कंसिस्टेंटली काम करना पड़ता है। तो ये तो हो गया कंसिस्टेंसी स्ट्रैटेजी में, कंसिस्टेंसी इसमें। और एक चीज़ में कंसिस्टेंसी आता है, कंसिस्टेंसी जो है वो आता है माइंडसेट में। माइंडसेट मतलब आप किस प्रकार की सोच से मार्केट में आके 9:15 पे बैठ रहे हो। अगर आप उसमें भी कंसिस्टेंसी रखो तो आपको और ज़्यादा ये जो प्रोसेस है trading का वो आसान लगने वाला है, चीज़ें आपके फेवर में काम करते हुए दिखेंगी। कैसा माइंडसेट? फॉर एग्जांपल माइंडसेट में वो सारी चीज़ें आ जाती हैं कि आज मैं मार्केट में किस लिए बैठा हूँ, तो आपको कुछ टारगेट होगा, अच्छा मैं इस टारगेट के लिए बैठा हूँ, तो आप अपना कोई टारगेट फिक्स कर लीजिए। जब आप टारगेट फिक्स करोगे, चलो मुझे महीने दिन का आज 2000 ही कमाना है, तो जब एक लेवल तक आप पहुँच जाएंगे ना कि 2000 कमाना है या फिर 2000 गंवाना है, या फिर 2000 गंवाना है तो 4000 कमाना है, जो भी आप इंस्ट्रूमेंट ट्रेड कर रहे हो उस हिसाब से आपने जो भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो डिसाइड किया हुआ है। तो जब आपका माइंडसेट फिक्स होने लगेगा तो आपको पता चलने लगेगा कि अच्छा मेरा ये टारगेट है, मुझे इसको पहुंचने के लिए इतना करना है। मतलब अगर आपका दिन में 2000 टारगेट है, 2000 रुपये, आप ऑप्शन Trading कर रहे हो दो लॉट से, तो आपको पता है अगर मुझे एक बढ़िया ट्रेड मिल गया तो भी मेरा वो टारगेट अचीव हो जाएगा। तो आप यहाँ पर पेशेंटली वेट करेंगे, आप ओवर Trading नहीं करेंगे यहाँ पे। क्यों? क्योंकि आपका माइंडसेट यहाँ पे फिक्स है। बट आप सुबह बैठ रहे हो, आपके मन में कोई टारगेट नहीं, आपके मन में कोई प्लानिंग नहीं, आपने कुछ चीज़ें फिक्स नहीं कर रखी, आपके पास कंसिस्टेंसी नहीं है, तो फिर आप रैंडम चीज़ें करोगे। किसी दिन आप 4000 कमा लेंगे तो 4000 के बाद 8000 कमाने के चक्कर में वो 4000 भी आपका चले जाएगा। किसी दिन आप 10000 लॉस कर दो, किसी दिन 1000 कमा के ही आप चुपचाप बैठ जाओगे, मार्केट बहुत अच्छा रहेगा, आप 1000 कमा के चुपचाप बैठ गए, आपको और ट्रेड लेने का ही मन नहीं करेगा। तो जो रैंडमनेस है मार्केट में उसे हमें अवॉइड करना पड़ता है और उसको अवॉइड करने के लिए कंसिस्टेंसी को लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पे। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ अब मैं पीएनएल के रिपोर्ट में बताता हूँ, प्रॉफिट लॉस के मामले में एक कंसिस्टेंसी वाली चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पर एक बॉक्स होता है जो आपको सब बहुत बार आपने सुना ही होगा, बहुत लोगों ने आपको बता रखा है, वो होता है small profit, small loss, big profit, big loss. यहाँ पे ये चार बॉक्सेस में नीचे वाला जो सेक्शन है बिग प्रॉफिट बिग लॉस, इसको हम किसी और दिन डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। एक वीडियो मैंने बनाया था कि आप ट्रेड को होल्ड कैसे कर सकते हो, उसमें मैंने ये नीचे वाले सेक्शन को बहुत डिटेल में डिस्कस किया था। बट यहाँ पे आज मैं आप लोगों के सामने ये ऊपर वाला सेक्शन डिस्कस करने वाला हूँ कि स्मॉल लॉस और स्मॉल प्रॉफिट का क्या रोल होता है यहाँ पे। तो बेसिकली जो स्मॉल लॉस स्मॉल प्रॉफिट होता है ना, ये आपको मार्केट में कॉन्फिडेंस देता है। अगर आप कंसिस्टेंटली मार्केट से केवल दो हज़ार रुपये भी कमा रहे हो ना डेली, तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आएगा जो एक दिन आपको दस हज़ार भी कमा के देगा। अगर आप लगातार पाँच दिन दो हज़ार रुपये कमाओ तो ग्यारहवें दिन अगर वो दो हज़ार चार हज़ार होगा ना, तो आपको डर नहीं लगेगा, क्योंकि आपको पता है जो चीज़ें आप कर रहे हो वो सही कर रहे हो। बट मान लीजिए यहाँ पर आपका चार दिन लॉस होता है और पांचवें दिन आप बहुत बड़ा पैसा कमा लेते हो, एक जैकपॉट ट्रेड ले लेते हो, और उसके बाद उसके बाद फिर चार दिन आपका लॉस होने लगता है। तो ये जो लगातार चार दिन वाला लॉस है ना, ये आपका माइंडसेट बिगाड़ के रख देगा, ये आपके कॉन्फिडेंस को और ज़्यादा गिरा देगा, और इस कॉन्फिडेंस गिरने के सिनेरियो में बाउंस बैक करना मुश्किल हो जाएगा। जो ये जैकपॉट वाला दिन था वो रैंडम हो जाएगा आपके लिए, मतलब आपका लक किसी दिन काम किया तो आपको बड़ा प्रॉफिट मिल जाएगा, पर आप डेलिबरेटली प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपके अंदर से कॉन्फिडेंस चले जाएगा, आपका लगातार चार पाँच दिन लॉस हो रहा है यहाँ पे। तो जो छोटे छोटे प्रॉफिट छोटे छोटे लॉस होते हैं ना, वो हमको कॉन्फिडेंस देते हैं कि जो चीज़ मैं मार्केट में कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ, बस मुझे इसको और ज़्यादा करने की ज़रूरत है। अगर मैं कोई डिसिप्लिन फॉलो कर रहा हूँ तो डिसिप्लिन से मुझे रिजल्ट दिख रहा है, तो इसीलिए मैं वो चीज़ दोबारा करूँगा। आपके अंदर से खुद वो मोटिवेशन आती है कि चलो मैं दोबारा करता हूँ, दोबारा आज मैं प्रॉफिट लूँगा, दोबारा ओवर Trading नहीं करूँगा, दोबारा गलतियाँ नहीं करूँगा। तो वो मोटिवेशन, वो सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है Trading में, जो हमारे अंदर केवल और केवल कंसिस्टेंसी से ही आ सकता है। और अगर आप प्रॉफिट और लॉस के टर्म पे कंसिस्टेंसी को अचीव करना भी चाहते हैं ना, तो उसका भी यही सिंपल फंडा है जो अभी ऊपर डिस्कस किया। जो आप अपने टारगेट्स डिसाइड करेंगे ना कि अच्छा मेरा दिन का इतना टारगेट है या पर ट्रेड इतना टारगेट है, उसको आप अचीवेबल रखिए। आपको पता है हर दिन बैंक निफ्टी 600 या 1000 पॉइंट की मूवमेंट नहीं दे सकता है। बैंक निफ्टी का एवरेज मूवमेंट साढ़े तीन सौ, चार सौ पॉइंट के आसपास ही रहता है। वोलेटिलिटी कम रहे तो वो दो सौ, ढाई सौ के आसपास आ जाता है। तो इस सिनेरियो पे अगर आप हर दिन करो-, करोगे कि मैं 40% रिटर्न लूंगा, 50% रिटर्न मेरा टारगेट है, तो जब ये जो टारगेट्स हम सेट कर रहे हैं वो अचीवेबल नहीं रहेंगे डेली बेसिस पे, तो जो हमारे टारगेट्स डेली अचीव कैसे होंगे, तो हम कंसिस्टेंसी तक पहुंचेंगे कैसे। इसलिए twenty percent, fifteen percent, ten, twenty, fifteen percent कोई अचीवेबल टारगेट यहाँ पर आप रखो जो आप हर रोज अचीव कर सके किसी भी मार्केट सिनेरियो पे। तो जब टारगेट अचीव होंगे तो ही वो ऊपर जो हमने बात की सेल्फ बिलीव और कॉन्फिडेंस आएगा। तो टारगेट्स हमेशा ऐसे रखने चाहिए जो स्मॉल हो, छोटे हो और जो अचीवेबल हो। अब आपको लगता है कि सर छोटे टारगेट्स रखूंगा तो बड़े प्रॉफिट कैसे करेंगे? नहीं, अगर आप छोटे टारगेट रखोगे ना तो धीरे धीरे जो कॉन्फिडेंस आएगा, जो सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा, वो अपने आप को, आप अपने आप को खुद रोक के रख लोगे उन बड़े प्रॉफिट्स के लिए। बट अगर आप छोटे को टारगेट नहीं करोगे, बड़े के चक्कर में बैठे रहेंगे, तो आपको कंसिस्टेंसी नहीं मिलेगी, जिससे सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा और मार्केट में आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो I hope यहाँ पे मैंने कंसिस्टेंसी की इंपॉर्टेंस आपको समझाई कि छोटी-छोटी, अच्छा एक वीडियो भी मैंने बना रखी थी पीएनएल की, आप मेरे चैनल पे जाके देखना, वहाँ पे मैंने आपको अपना मंथ का पीएनएल शो किया था। तो वहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि कंसिस्टेंसी कितना ज़रूरी होती है ऑप्शन बायर के लिए। प्रॉफिट भले ही छोटे आए, बट अगर आप कंसिस्टेंटली प्रॉफिट निकाल रहे हो तो वो अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है। तो उस वीडियो को भी जाके आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी चैनल पर बहुत सारी वीडियोज़ आती रहती हैं, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे। देखो मुझे सबसे अच्छा ये लगता है कि जो मुझे ऐसा अब तक लगता है कि जो मेरी ऑडियंस है यहाँ यूट्यूब पर भी, वो लर्निंग पर्पज़ से ज़्यादा आई हुई है, क्योंकि आपको ही पता है मैं पीएनएल अपना शो नहीं करता हूँ उतना ज़्यादा, मैं आपको अपने ट्रेड बुक वगैरह वो सब दिखाते रहता हूँ, बट पीएनएल शो नहीं करता हूँ। तो यहाँ पे जो ऑडियंस है वो मनी माइंडेड नहीं है, उसे नॉलेज चाहिए। इसीलिए मैं ऑनेस्टली सारी चीज़ बताने की कोशिश करता हूँ कि जब आप लोग सुनने के लिए, आप लोग जानने के लिए तैयार हैं, तो मुझे कुछ भी बताने में, कुछ भी छुपाने में कोई दिलचस्पी नहीं है यहाँ पे। तो I hope ये वीडियो कुछ वैल्यू ऐड किया होगा और आप इसको इंप्लीमेंट करेंगे या नहीं वो ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। वीडियो बना दिया मैंने, आपने देख लिया, फिर आप उसको इंप्लीमेंट नहीं करोगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है वीडियो देखने का, आपका टाइम भी वेस्ट हुआ एक तरीके से। तो कुछ दिनों तक इंप्लीमेंट करके देखिए, अगर आपको इंप्रूवमेंट नहीं दिखे तो फिर आप छोड़ दीजिएगा। बट बिलीव में यही चीज़ें मैंने भी की थी और यही चीज़ें बहुत सारे लोग कहते हैं, भले वो आपको बताएं या ना बताएं, आपको पता चले या ना चले, बट यही तरीका है, कंसिस्टेंसी के माध्यम से ही हम धीरे-धीरे करके ऊपर बढ़ सकते हैं। तो I hope आपको, आप करने वाले हो इम्प्लीमेंट। बस मैं इतना कहना चाह रहा हूँ कि इम्प्लीमेंट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जितना आपने देखा उतना ही ज़रूरी इम्प्लीमेंट करना भी है। तो फिर इस वीडियो में इतना ही, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।